Hello students, I hope you all are good. Today I am here with a very very interesting and hotly debated topic of SST, that is the fundamental rights and duties. अच्छा, ये नाम पढ़ते ही ना हमें बड़ी खुशी होती है। क्यों? क्योंकि ये वो राइट्स हैं जिसकी वजह से आज हम बड़े अच्छे से फ्लोरिश हो रहे हैं, पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं, आमने सामने बातचीत कर रहे हैं। सो, इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने, हमारे संविधान ने हमें कौन से बेसिक फंडामेंटल राइट्स दिए हैं और हमारी क्या ड्यूटी बनती है इस देश के प्रति। तो आप चलते हैं अब हम fundamental rights as expression of secularism. सबसे पहले बेटा आपको पता होना चाहिए कि जो फंडामेंटल राइट्स हैं उन्होंने इस चीज़ का ध्यान में रखा है कि जो हमारा बेसिक प्रिंसिपल है सेक्युलरिज्म यानी धर्मनिरपेक्षता, वो ख़त्म नहीं होनी चाहिए। हमारे प्रियम्बल में ये क्लियरली मेंशन है कि India is a secular state, यानी कि धर्म के आधार पर कोई भी भेदभाव नहीं होगा, एवरीबॉडी इज इक्वल। तो ये और स्टेट मेंशन करता है कि state will remain at equal distance from all religion. अभी द प्रिंसिपल ऑफ सेक्युलरिज्म का एक्चुअल मीनिंग ये है, the state will not discriminate. राज्य की तरफ से, देश की तरफ से कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा रिलीजन के आधार पे। Then state will allow all citizen to follow their own religion of their choice without any discrimination. लेकिन हाँ, आपने किसी और के धर्म को हानि नहीं पहुंचानी है। देश की तरफ से आपको कोई नुकसान नहीं होगा। देश आपको अलाउड कर रहा है आप अपने धर्म को कैसे भी प्यार से फॉलो करो। Then the citizen of India will be entitled to enter any office on the basis of qualification. आपको ये नहीं कोई कह सकता कि भैया तुम तो इस धर्म के हो, तुम इस ऑफिस में काम नहीं कर सकते, तुम उस धर्म के हो, तुम उस ऑफिस में काम नहीं कर सकते। नहीं, अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है, मेरिट है, तो आपको रिलीजन के आधार पे कोई भी मना नहीं कर सकता है। तो ये बेसिक प्रिंसिपल है हमारा सेक्युलरिज्म का। ये चैप्टर यहाँ से स्टार्ट हुआ। अब हम बात करेंगे हमारे फंडामेंटल राइट्स की। देखो बेटा, राइट्स क्या होते हैं? क्लेम जो हम दूसरे पे करते हैं। क्या है, घर में हम करते हैं ना, ये रिमोट मुझे दे दे, मेरा राइट है, शाम को तो मैं ही टीवी देखूंगा। इस तरीके के क्लेम हम करते रहते हैं, लेकिन सामने वाला उसे फॉलो करता है या नहीं डिपेंड करता है उसके मूड पे, है ना। तो वो राइट वहीं का वहीं रह जाता है अगर मम्मी एक थप्पड़ लगा देती है। <laughs> लेकिन फंडामेंटल राइट्स क्या होते हैं? ये हमारे बेसिक राइट्स होते हैं बेटा, जो हमें हमारे संविधान ने दिए हैं, हमारी कंट्री ने दिए हैं हमें हमारे ऑलराउंड डेवलपमेंट के लिए। और ये इनफोर्सेबल बाय लॉ हैं, यानी अगर हमारे इन फंडामेंटल राइट्स को, जो हमारे ऑलराउंड डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, हमारी डिग्निटी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, उन्हें, इन्हें जिन्हें हम ह्यूमन राइट्स भी कहते हैं, अगर किसी ने भी वॉयलेट किया तो हम कोर्ट भी जा सकते हैं, यानी they are protected by the और enforced by the constitution and protected by the judiciary. तो आप ये कह सकते हो। तो हम कह सकते हैं कि constitution of India specifies certain fundamental rights and these rights are given to all citizen individually, collectively, which help us to live a fruitful life and make the democratic a very progressive country. तो मतलब हमारे अपलिफ्टमेंट के लिए फंडामेंटल राइट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं हमारे पहले फंडामेंटल राइट्स से, राइट टू इक्वालिटी। और ये जो राइट टू इक्वालिटी है बेटा, ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 14 टू 18 में मेंशन है। और ये राइट क्या गारंटीज देता है? ये राइट गारंटी करता है कि every citizen are equal before the eyes of law. मतलब अगर मैंने कोई गलती की है और सेम गलती अगर प्रेसिडेंट ने की है तो सेम ही लॉ एप्लीकेबल होगा। कानून के समक्ष सभी बराबर हैं, कोई डिस्क्रिमिनेशन किसी बेस पर नहीं होगा। All citizen have equal access to the shops, public entertainment, places of public resort etcetera. कोई भी मना नहीं कर सकता है कि भैया तुम इस पब्लिक पार्क पे क्यों बैठे हो या आपने ये पब्लिक बस क्यों ले ली है, ऐसा कोई मना नहीं करेगा। या इस सिनेमा हॉल में आप क्यों आए हो, आपने पैसा दिया है, टिकट लिया, आप देखो मूवी, तो किसी बिहाफ पे आपको कोई मना नहीं कर सकता है। सो राइट टू इक्वालिटी से ना we feel ओहो हम सब बराबर हैं। Then right to freedom, ये जो है आपका आर्टिकल 19, उसमें मेंशन है राइट टू फ्रीडम। देखो बेटा फ्रीडम का तो एंड ही नहीं होता, ठीक है, कहीं एंड नहीं है, इसलिए 6 टाइप्स ऑफ फ्रीडम हमें दी गई हैं राइट टू फ्रीडम के अंदर, जिसमें हम मतलब कहीं भी आ जा सकते हैं, अपनी एसोसिएशन बना सकते हैं, और freedom of speech and expression हमें दिए हुए हैं। तो इस तरीके की फ्रीडम हमें इसमें मिली हुई है। Then आपका आता है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, ये आपका मेंशन है आर्टिकल 23, 24 के अंडर, यानी कि आपका कोई भी एक्सप्लॉयटेशन नहीं कर सकता है। जैसे चाइल्ड लेबर होता है ना, वो आपसे कोई करा रहा है, या ह्यूमन ट्रैफिकिंग है, बच्चों को बेच देना, या कोई बेगारी करा रहा है आपसे, बंधुआ मजदूरी करा रहा है, सो इस टाइप की एक्टिविटीज़ आपसे कोई नहीं करा सकता है। आर्टिकल 23 जो है वो प्रोहिबिट करता है ह्यूमन ट्रैफिकिंग को, सेल नहीं कर सकते किसी भी व्यक्ति को, किसी भी लड़की को, बच्चे को आप दूसरी जगह बेगारी नहीं करा सकते, यानी कि बिना मजदूरी दिए, बिना पैसे दिए आप किसी मजदूरी नहीं करा सकते, कोई भी चाइल्ड लेबर जो है आप नहीं करा सकते। आर्टिकल 24 भी चाइल्ड लेबर को प्रोहिबिट कर सकता है। जो एज एक मेंशन है 14 इयर्स, उससे नीचे के बच्चों को कोई भी कंपनी जो है एम्प्लॉयमेंट नहीं देगी, मतलब काम नहीं करवाएगी। सो इस तरीके से हमारा एक्सप्लॉयटेशन जो है वो ख़त्म हो जाता है। Then हमें जो फोर्थ राइट मिला है, right to freedom of religion. ये जो right to freedom of religion है ना बेटा आपका, ये मेंशन है आर्टिकल 25 टू 28 में।
इसमें ये दिया हुआ है कि हर सिटीज़न को अपने धर्म को प्रोपोगेट करने का, प्रैक्टिस करने का, वर्शिप करने का अपने तरीके से अधिकार है, without harming the other religion. और हर रिलीजियस ग्रुप जो है वो अपने रिलीजियस मैनर को, एफर कर, अफेयर्स को, मैनर्स को जो भी है मैनेज कर सकता है। It can acquire their own and administer property for religious and charitable purpose. आप देखो, आपको जैसे नहीं नवरात्रि में हम डांडी या, या तो करते हैं, डांडिया करते हैं, या कोई हम अपना अलग तरीके से फास्ट रख के कैसे भी हम अपने पूजा पाठ कर रहे हैं, या आप जो है रमज़ान के महीने में हम लोग जो है फास्ट करते हैं, है ना। तो इस तरीके से कोई भी आपको अपने रिलीजन को किस तरीके से मनाना है, किस तरीके से अपनाना है, कोई आपको मना नहीं कर सकता है। Then आपका आता है कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स। ये जो राइट है आपका आर्टिकल 29 में मेंशन है और 30 में भी, 29 30 में ये मेंशन है article. You know India is the home of different religion, culture, community, race, language and caste. So constitution guarantee करता है कि आप अपनी लैंग्वेज को, अपने कल्चर को, अपने स्क्रिप्ट को जो है प्रिजर्व कर सकते हो, उसको बढ़ावा दे सकते हो। आप अपनी भाषा में कोई किताब छापना चाहते हो, लेकिन हाँ दूसरों को नहीं परेशान करना, आप अपने बारे में लिखो, आप कर सकते हो। आप अपनी भाषा की लाइब्रेरी बनाना चाहते हो, आप बनवा सकते हो। आप अपनी भाषा को जो है बढ़ाना चाह रहे हो, अपने कल्चर को, अपने फोक डांस को, फोक आर्ट को आगे बढ़ावा देना चाहते हो, दो। तो इसमें आपको गवर्नमेंट भी हेल्प करती है, लेकिन आपको दूसरे को हार्म नहीं करना। तो this all article also state that no discrimination will be practice against any of the culture, any of the tradition, any of the educational. ठीक है। Then right to constitutional remedies, ये सबसे बड़ा राइट्स है, क्योंकि देखो बाकी सारे राइट्स तो मज़े आ रहे हैं, लेकिन मान लो अगर किसी ने हमारा ये राइट नहीं माना तो क्या करेंगे? तो अब तो बड़ी प्रॉब्लम होगी ना कि भाई किसी ने नहीं माना तो क्या। तो उसके लिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर ने हमें ये राइट दिया है, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। इसमें क्या होता है, जो आपको ऊपर जो हमने पांच फंडामेंटल राइट्स पढ़ाए, अगर कोई उसको वॉयलेट करता है, नहीं मानता है, you can directly approach to the high court and supreme court. और ये राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज जो है बेटा आपको आर्टिकल 32 और 32 ए में मेंशन है। इसका मतलब ये इन्फोर्स करा रहा है हमारे लॉ को। मतलब अगर हमारा कोई भी राइट ख़त्म हो रहा है, कोई मान नहीं रहा है, तो ये जो राइट है ये हमारे सर, सारे फंडामेंटल राइट्स को इन्फोर्स कर रहा है।
लागू करवा रहा है। क्योंकि अगर नहीं मानेंगे तो हम क्या करेंगे, हम हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में डायरेक्टली अप्रोच कर लेंगे और फिर दूसरे सामने वाले को सजा हो जाएगी। So thus this fundamental right makes all right feasible. Her rights की वैल्यू इस कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज राइट से बन रही है। This can be called the most important fundamental rights. और डॉक्टर अंबेडकर ने तो इस राइट के बारे में कहा भी था कि if I was asked to name that particular article in this constitution as most important, तो मेरे लिए ये राइट्स जो है मोस्ट इम्पॉर्टेंट होगा। तो these were the all fundamental rights. अब एक assessment करते हैं हम फंडामेंटल राइट्स की। फंडामेंटल राइट्स जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ने हमें दिए हैं, they are not absolute, certain restriction भी है इन पे। कुछ कई बार क्या होता है, आ, कुछ रिस्ट्रिक्शन इम्पोज कर दी जाती हैं जिसकी वजह से हम फंडामेंटल राइट्स एंजॉय नहीं कर पाते। लेकिन ऐसा तब होता है जब नेशनल इमरजेंसी है, नेशनल सिक्योरिटी है, सोशल डिसेंसी है, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना है, तब जो है लोगों के फंडामेंटल राइट्स को वापस ले लिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल सर्टेन लॉज हैं such as POTA, A F S P A are passed even though they violate fundamental rights because national security is involved. इसमें नेशनल सिक्योरिटी की बात आ गई है, तो जब भी इमरजेंसी होगी, नेशनल सिक्योरिटी होगी, you can not enjoy your fundamental rights. तब ये आपको मतलब देने, मतलब उस समय आप ये एंजॉय नहीं कर सकते हो। अब हम बात करते हैं फंडामेंटल ड्यूटीज़ की। फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो हैं वो भी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में 1976 में इनकॉर्पोरेटेड की गई थी। The last duty was incorporated in 1982, यानी कि ये 76 में आई कॉन्स्टिट्यूशन में, उसके बाद 1982 में last I. Every right has corresponding duty. देखो राइट्स राइट्स राइट्स, ये मेरा अधिकार है, अधिकार की बात हम करते हैं, लेकिन हमारे कर्तव्य भी कुछ हैं, उन कर्तव्यों को भी पूरा करना ज़रूरी है। बट फंडामेंटल राइट्स और फंडामेंटल ड्यूटी में बेटा एक डिफरेंस है। Fundamental rights are enforceable by law, कोई नहीं मानेगा तो हम जुडिशरी जा सकते हैं, कोर्ट को अप्रोच कर सकते हैं। लेकिन फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो है they are not enforceable by law और जुडिशरी। मतलब अगर कोई नहीं मानता तो नहीं मानता, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये एक तरीके से आप कह सकते हो नैतिक मूल्य हैं हमारे, वैल्यूज़ हैं, ठीक है। अब इसमें कौन कौन सी दी हुई हैं? To abide by the constitution and respect its ideal, कि भैया अपने कॉन्स्टिट्यूशन का सम्मान करो, ठीक है। नेशनल फ्लैग है, नेशनल एंथम है, उसका सम्मान करो। अब अगर कोई नहीं करता है तो समझा सकते हैं हम, छोटे-मोटे लॉ हैं उसके लिए, लेकिन ये नहीं है कि आप उसे ज़बरदस्ती करोगे। ऑफ कोर्स आप उसे समझा सकते हो, ये हमारी ड्यूटी है कि अपने देश का सम्मान करें हम।
To cherish and follow the noble ideas which inspired our national struggle freedom. जो देश से प्यार करवाए, जो देश की नेशनल स्ट्रगल हुई ना फ्रीडम के लिए, ऐसे आइडियाज़ लाए, उन आइडियाज़ को लोगों तक पहुंचाओ, आगे बढ़ाओ, देश की भावना लाओ। To uphold and protect the sovereignty, unity and integrity of India. Bharat की यूनिटी के लिए, आज़ादी के लिए, एकता के लिए आप लोग काम करेंगे, यानी ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जिससे भारत में डिवीजन हो। To defend the country and render national service when call upon to do so. कभी भी देश को आपकी ज़रूरत पड़े तो नेशनल सर्विस के लिए हमेशा तैयार रहिए। मान लो आर्मी में कमी पड़ गई सेना की, और देश बुलाता है युवा को कि भैया प्लीज़ आप आइए, ट्रेनिंग लीजिए और आर्मी को ज्वाइन कीजिए, तो यू हैव टू, देश की सेवा में हमेशा तत्पर रहें। To promote harmony and the spirit of common brotherhood. देश में भाईचारे की भावना होनी चाहिए, मिलजुल कर रहना चाहिए। किसी भी धर्म, जाति, लैंग्वेज, कल्चर, ट्रेडिशन को आपने नुकसान नहीं पहुंचाना है, बल्कि एक दूसरे के साथ मिलकर कंधे के कंधा चलाना है। इवन चाहे ये बात आपकी किसी भी रिसोर्स पे भी लागू होती हो। Then to value and preserve the rich heritage of our composite culture. Bharat का जो इतना अच्छा कल्चर है, इसको प्रिजर्व करके रखो, इसको खो नहीं, भारत की जड़ों से जुड़े रहो। To protect and improve the natural environment. Forest है, लेक है, रिवर है, वाइल्ड लाइफ है, भाई सफाई भी हमारा ही काम है, प्रोटेक्ट कर भी करना हमारा ही काम है, इनको ख़राब ना करें, इनको गंदा ना करें। डेवलप करो scientific temper, humanism and spirit of inquiry. किसी भी बात को आंख बंद करके अंधविश्वास के रूप में मत मानो। साइंटिफिक टेम्पर जो है, अपना सोच, ह्यूमैनिटी, इंसानियत, इस भावनाओं को आगे बढ़ाओ। पब्लिक प्रॉपर्टी को कभी भी वायलेंट होकर ख़राब ना करो। होता है ना कुछ लोगों का, रेलवे चेन खींच दी, किसी बिल्डिंग पे कुछ लिख दिया, ऐसा काम नहीं करना है। To strive towards the excellence in all sphere of individual and collective activity so that the nation constantly rise. मिलजुल कर सबके लिए सोचो, प्यार से सोचो, अच्छी फीलिंग लेकर रखो, तभी एक देश जो है आगे बढ़ सकता है। Who is a parent or guardian to provide the opportunities for education to his child as the case may be, ward between the age of 6 and 14 years. तो हमें ध्यान रखना है बेटा कि हमें भी किसी भी हालत में ऐसा कोई कदम नहीं उठाना जो देश की तरक्की या देश की एकता और अखंडता को ख़त्म करता हो।
अब हम बात करेंगे marginalise communities and realisation of rights की। जो हमारी मार्जिनलाइज कम्युनिटी है उनके लिए हमने कैसे राइट्स बनाए हैं, लाइक हमारी एस सीज हैं, एस टीज हैं, एंग्लो इंडियंस हैं and then O B C other backward category है। हमारी कंट्री ने इनके लिए भी कुछ प्रोविजंस रखे हैं। सबसे पहला प्रोविजन रखा है रिजर्वेशन इन लेजिस्लेचर। लोकसभा में बेटा 79 सीट्स और 44 seats have been reserve for the member of SC and ST, यानी 79 एससी के लिए और 44 एसटीज के लिए ये सीट्स रिजर्व हैं। और टोटल 2 एंग्लो इंडियंस के लिए भी, जो एंग्लो इंडियंस होते हैं ना बेटा, उन्हें नॉमिनेट किया जाता है लोकसभा में। सो, इस तरीके से हमने मार्जिनलाइज ग्रुप के लिए लेजिस्लेचर में रिजर्वेशन रखा है ताकि उनकी भी रिप्रेजेंटेशन बढ़ सके। फिर रिजर्वेशन इन एम्प्लॉयमेंट की बात करें तो एस सी एस टीज के लिए जो है वहाँ पे भी, चाहे आपका ओबीसी भी है, इन क्लासेस के लिए एम्प्लॉयमेंट में भी कुछ परसेंटेज ऑफ सीट्स रिजर्व की गई हैं। फॉर एग्जाम्पल 15, 7.5 एंड 27% एस सी, एस टी और ओबीसी के लिए ये रिजर्व है। इसके बाद एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में भी इनको रिजर्व सीट दी गई है कुछ हद तक, ताकि ये एजुकेशन को गेन कर पाएँ। Then appointment of special officer, like the president can support the special officer in order to look the fact whether the provision for the marginalized communities are being implemented or not. यानी कि प्रेसिडेंट भी इसमें काम कर सकता है, वो स्पेशल ऑफिसर को अपॉइंट कर सकता है ये देखने के लिए कि इन मार्जिनलाइज ग्रुप के लिए ये प्रॉपर वर्क हो रहा है या नहीं हो रहा है। Then appointment of commissions of investigation, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है वो प्रोवाइड करता है कि प्रेसिडेंट जो है वो एक ऐसे कमीशन को अपॉइंट कर सकते हैं, वो टाइम टू टाइम इन्वेस्टिगेट कर सकता है कि S C, S T, O B C इन कम्युनिटीज़ के लिए प्रॉपर काम हो रहा है या नहीं। यानी कि स्पेशल ऑफिसर के साथ साथ कमीशंस भी बैठाए जा सकते हैं। नॉलेज विंडो में चेक करते हैं। Supreme Court has ruled that reservation of seats in government employment और education institution can not exceed 50%। यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा आप रिजर्वेशन करो लेकिन 50% से ऊपर नहीं जाना चाहिए reservation. Efforts made by government for the realisation of rights for the marginalised communities. Government ने क्या एफर्ट किए हैं? Number 1, reservation is given, हमने ये डिस्कस किया। Number 2, certain number of seats given in the various, uh, government educational institution. Number 3, some constitution, uh, constituencies जो हैं वहाँ पे रिजर्व की गई हैं सीट इनके लिए। फ्री कोचिंग और फ्री ट्रेनिंग प्रोग्राम स्टार्ट किए गए हैं इनके लिए ताकि बच्चे जो है अच्छे से पढ़कर अपना करियर बना सकें। Members of these communities are given free text books और अदर फैसिलिटीज़ भी इन्हें फ्री दी गई हैं। हॉस्टल्स जो हैं कंस्ट्रक्ट किए गए हैं इन कम्युनिटीज़ मेंबर्स के लिए। इंडिपेंडेंट डिपार्टमेंट सेटअप किए गए हैं सेंटर और स्टेट में जो इनके वेलफेयर को लुक आफ्टर करते हैं। So that's end for the chapter. Please do the quick revision.
हमने इस चैप्टर में क्या पढ़ा? सबसे पहले आइडियल्स पढ़ा कि सेक्युलरिज्म का आइडियल्स जो है हमारे सारे फंडामेंटल राइट्स से रिलेट करता है। हमने सिक्स फंडामेंटल राइट्स के बारे में भी पढ़ा इस चैप्टर में, जो हमारे सिटीजन्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इन सब में जो इम्पॉर्टेंट था वो लास्ट था कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ वाला फंडामेंटल राइट्स, क्योंकि वो सभी राइट्स को वैल्यू दे रहा है। देन हमने डिस्कस किया fundamental rights manifest the ideal of secularism, इसको जो है वो बहुत अच्छे से रिवील कर रहा है। फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो हैं इन्फोर्स नहीं है लॉ की तरफ से, लेकिन हाँ हमें माननी चाहिए। सेवरल प्रोविजन बनाए गए हैं जिससे कि मार्जिनलाइज ग्रुप के जो राइट्स हैं वो प्रिजर्व किए जाएं। सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट बहुत से प्रोग्राम और पॉलिसी ला रही हैं मार्जिनलाइज ग्रुप को आगे बढ़ाने में। So that's end for the chapter. I hope you understand. Please do the exercise carefully.